Hi guys, this is Bibhudatta from sahoo technoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ पैनासोनिक ब्रांड का RGB Multicolored Bulb का unboxing and review. So let's start. तो ये पैनासोनिक का RGB Multicolored Bulb जो है ये एक सेमी smart bulb है। मैं पहले भी एक smart bulb का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो दिखाया था, जो कि एक smart bulb जो रहता है वो इंटरनेट में कनेक्ट हो जाता है। उसके साथ साथ आप आपका मोबाइल फोन से दुनिया का कोई भी कोना में बैठ के उसको ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आपके पास अमेजन एलेक्सा है या google home है तो उसको भी उसके साथ कनेक्ट करके आप वॉइस कमांड देके उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं या कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो ये एक सेमी smart bulb है, तो इसके साथ एक रिमोट कंट्रोल मिलता है, तो रिमोट में भी आप सेम काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो bulb है ये बी ट्वेंटी टू सॉकेट के साथ आता है, मीन्स इसका जो पिन है ये बी ट्वेंटी टू का है, जो कि इंडियन नॉर्मल जो bulb का पिन रहता है सेम टू सेम है। तो आप इसको नॉर्मल होल्डर में लगा के यूज कर सकते हैं। तो ये bulb सेवन वाट का है, इसमें आपको फोर फोर्टी का लुमेन मिल जाता है। उसके साथ साथ इसका कलर टेम्परेचर जो है वो six five zero zero kelvin का है। तो ये जो bulb है इसका लाइफ भी अच्छा है, जैसे कि कंपनी के हिसाब से ये twenty five thousand B H का है, तो इसका लाइफ भी काफी अच्छा आपको मिल जाता है। तो इसके साथ साथ इसमें आपको एक I R remote मिलता है, वो रिमोट के थ्रू में आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, इसका ब्राइटनेस को कम ज्यादा कर सकते हैं। उसके साथ साथ इसमें काफी कलर दिया गया है, जो कलर का बटन को आप प्रेस करेंगे bulb जो है वो कलर में चेंज हो जाएगा। तो ये प्रोडक्ट आपको अमेजन डॉट इन में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो ये है हमारा कोरियर बॉक्स पैक, इसको हम ओपन कर देते हैं। तो ये है हमारा ओरिजिनल बॉक्स पैक, जैसे कि यहाँ पे पैनासोनिक RGB कलर लैंप लिखा गया है और यहाँ पे आपको दो साल का वारंटी मिलता है। और ये bulb जो है ये सेवन वाट का है और यहाँ पे एक रिमोट कंट्रोल आपको मिलता है और लाइट जो है वो twenty five hundred B S है। तो यहाँ पे ये लैंप का डिटेल्स वगैरह लिखा गया है और ये साइड में भी कुछ उसका डिटेल्स लिखा गया है, जैसे कि ये dynamic lighting with multi colour option आपको यहाँ पे मिलता है, suitable for ambient and mood lighting, remote operate, RGB different colour mix by three primary colours. तो इसमें आपको वाइड वोल्टेज रेंज मिलता है जो कि हंड्रेड वोल्ट से लेकर थ्री हंड्रेड वोल्ट के अंदर ऑपरेट होता है। और जो सॉकेट है इसका या पिन बोल सकते हैं वो बी ट्वेंटी टू है, जो कि नॉर्मल इंडियन पिन है। तो आप डायरेक्ट इसको आपका होल्डर में लगा सकते हैं, आपको कोई भी यहाँ पे अडोप्टर लगाने का जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं।
तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नॉर्मल सेवन वाट का bulb जैसे ही लगता है, ज़्यादा साइज में बड़ा भी नहीं है, नॉर्मल साइज से। और यहाँ पे एक रिमोट कंट्रोल आपको मिलता है जिसमें कि ऑन ऑफ का बटन है, ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये आरजीबी कलर है जो कि इसको मिक्स करके आप कलर चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्लैश, यहाँ पे स्टॉप, फेड एंड स्मूथ कुछ बटन दिया गया है। और इसमें आपको बैटरी भी इंक्लूडिंग मिलता है, मीन्स आपको एक्स्ट्रा बैटरी परचेस करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको बैटरी भी मिल जाता है। तो अभी हम इसको पावर सॉकेट में लगाते हैं और चेक करते हैं ये कैसे काम करता है। तो मैं यहाँ पे एक नॉर्मल होल्डर लिया हूँ, जैसे कि आपको बता रहा था ये रहता है बी ट्वेंटी टू का पिन, जो कि नॉर्मल हमारा इंडियन bulb सभी में रहता है। तो इसको ये होल्डर में लगा देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये व्हाइट कलर का bulb जो है ये जल रहा है। तो हम यहाँ से रिमोट से इसको ऑफ करते हैं तो देख सकते हैं ये ऑफ हो गया। तो यहाँ पे ये जो रिमोट मिलता है ये आईआर रिमोट है, मीन्स इंफ्रारेड रिमोट है। तो यहाँ से भी आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे जितना भी कलर दिया गया है वो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे आर करते हैं मीन्स ये रेड हो गया। तो मैं यहाँ पे कैमरा का ब्राइटनेस जो है कम कर देता हूँ तो आपको अच्छा से दिखाई देगा। तो यहाँ पे ग्रीन कर देता हूँ तो ग्रीन हो गया और यहाँ से ये ब्लू हो गया। तो यहाँ से कलर को आप मिक्स कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सभी कलर चेंज हो रहा है। और यहाँ पे जो दिया गया है ये व्हाइट है। तो यहाँ से आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं ब्राइटनेस थोड़ा बहुत कम हो रहा है और ये बढ़ रहा है यहाँ से। और यहाँ पे कुछ लिमिट है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फुल ब्राइटनेस है। अगर मैं एकदम कम करता हूँ ब्राइटनेस तो यहाँ तक होता है, उससे कम नहीं होता। और यहाँ पे ये फ्लैश दिया गया है, मीन्स ये कुछ टाइम में एक एक लाइट जो है वो चेंज होता रहता है। और यहाँ पे स्टॉप मोड है, तो ये स्टॉप मोड में थोड़ा टाइम के बाद लाइट जो है ब्लिंकिंग हो रहा है। और ये फेड है, तो फेड मोड में लाइट कुछ ऐसे जल रहा है जो कि येलोइश ब्लू और यहाँ पे पिंक टाइप का कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है। और ये स्मूथ है, अगर आपको रेड चाहिए तो रेड कर सकते हैं और यहाँ पे भी आप लाइट को ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे रेड लाइट जो है ब्राइटनेस काफ़ी कम हो गया और यहाँ पे उसका ब्राइटनेस आप बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे जब चाहे पावर ऑन रहेगा फिर भी आप यहाँ से ऑफ कर देते हैं तो ये ऑफ हो जाएगा और ये रिमोट से ऑन करते हैं तो ये ऑन हो जाएगा। अगर आप ये रिमोट से ऑन ऑफ नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप पावर ऑन करेंगे तो ऑन होगा, पावर ऑफ करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। बट यहाँ पे अगर आप ऑफ कर देते हैं रिमोट से तो ये ऑफ हो जाता है, फिर से ऑन करते हैं तो ऑन हो जाएगा। मीन्स अगर ये पावर सप्लाई में कनेक्टेड है उसके बाद आप यहाँ पे इसको ऑन ऑफ करते हैं तो ये ऑन ऑफ होगा। अगर पावर सप्लाई में नहीं है तो यहाँ से आप इसको ऑपरेट नहीं कर सकते। तो ये bulb ज़्यादा हीट भी नहीं होता है। जैसे ये एरिया को अगर हम टच करते हैं तो भी ज़्यादा हीट नहीं होता। तो ये लैंप को मैं अभी 10 बाई 10 का रूम में लगाया हूँ, वो रूम में और कोई भी लाइट नहीं है। तो ये उसका व्हाइट कलर है। जैसे कि मैं अभी रेड कलर चेंज करता हूँ तो आप देख सकते हैं चारों तरफ। तो आप इसको एक बेड लैंप टाइप का भी यूज कर सकते हैं अगर कलर चेंज करते हैं तो। तो यहाँ पे मैं दूसरा कलर चेंज किया तो यहाँ पे मैं रूम में थोड़ा बहुत आपको दिखा देता हूँ। तो इसका कलर चेंज करके आप इसको बेड लैंप टाइप का भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ा रहा हूँ, यहाँ से और कम कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं इसका इफेक्ट। तो रात के टाइम में भी आप कलर चेंज करके ये बेड लैंप टाइप का यूज कर सकते हैं और कोई भी कलर आपके पसंद का यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो रिमोट से आप इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। जैसे मैं अभी ऑफ करके आपको दिखाता हूँ, ये ऑफ हो गया, उसके बाद रिमोट से आप ऑन कर सकते हैं। तो मैं पर्सनली जितना टेस्ट किया, इसका रिमोट जो है ये 15 फीट तक आराम से काम करता है। अगर 15 फीट के अंदर कोई भी ऑब्स्टेकल ना रहे तो, जैसे कि रिमोट के सामने अगर कोई भी ऑब्स्टेकल रहा या कोई दीवार आ गया तो ये काम नहीं करता, बट स्ट्रेट लाइन है तो आप आराम से ये रिमोट को 15 फीट से ऑपरेट कर सकते हैं। तो अभी हम ये bulb का फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि ये bulb काफी अच्छा है। ये bulb उन लोगों के लिए है जिसके पास इंटरनेट नहीं है। अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप smart bulb यूज कर सकते हैं, बट जिसके पास इंटरनेट नहीं है तो उनके लिए ये bulb सबसे अच्छा है। मीन्स यहाँ पे कोई भी इंटरनेट का जरूरत नहीं पड़ता, आप रिमोट कंट्रोल से वही काम कर सकते हैं जो एक smart bulb में होता है। तो ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है।
अच्छा मिल जाता है।
तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए। sahoo technoguide, आपका दिन शुभ हो।